इन दौर में बनने जा रहा वर्ल्ड रिकॉर्ड 24 खंटे में लगाए जाएंगे 11 लाख पौधी इन दौर में बनेगा वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा 11 लाख पौधा रूपन आज कल आधोनेक दौर इसकदर बढ़ती ज़ा रही है कि लोग अपने सुकी सुभिता को देखते हुए पेड़ काटने से बाज नहीं आ रहे हैं जबकि हर किसी को पता है कि पेड़ पौधी हमारे लिए कितना जरूरी हैं फिर भी आए दिन लोग पेड़ काटते ही रहते हैं इसी बीच इन दौर में 14 जुलाई को वल्ल रिकॉर्ड बनने जा रहा है बता दे कि इन दौर में 24 घंटे में 11 लाख पेड़ लगाए जाएंगे इसको लेकर मंत्री कैलाश विजय वर्गिय और महापौर पुश्व्य मित्र भारगव ने प्रेस वार्ता भी की है उन्होंने बताये कि 100 संगठनों के 50,000 से ज्यादा लोग 14 जुलाई को पौधार उपड करेंगे और वल्ल रिकॉर्ड बनाएंगे बतादे कि उनके लिए स्वादिष्ट भोजन और संगीत के भी विवस्था की गई है बतादे कि इसके लिए रेवती रेंज को नो जौन केशव सबजोन में विभाजित किया जाएगा जहां डॉक्टरों सहित हजारों को ओडिनेटर मौजूद रहेंगे बतादे कि इस वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए इंदोर पूरी तरीकी से तयार हो गया है साथ ही जरूरी तयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है शहर पौधार ओपन महुस्थव के शुरू होने का भी सबरी से इंतिजार कर रहा है इस संबंध में गुरूवार को नगरिय विकास मंत्री कैलाश विजय वर्गिया और महापौर पुष्य मित्र भारगव ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि यह विश्व का जन भागीदारी का सबसे बड़ा कारिक्रम है और भारत का सबसे बड़ा पौधर ओपन आयोजन होनी वाला है बतादे के रेवटी रेंज पर 24 घंटे में 11 लाख पेड़ लगा कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाय जाएगा इससे पहले यह रिकॉर्ड अस्सम के नाम था जहां पर 9 लाख 25 पेड़ लगाए गए थे रक्षार ओपन के इस महा भियान में 100 संगठनों के 50,000 से ज़्यादा लोग हिस्सा लेंगी और प्रतिक समाज के आराध्य देव और प्रतिक संस्था के आदर्ष के नाम पर वनों का नाम किया जाएगा इस अवसर पर डॉक्टरों की टीम समनवयक पार्षद, युवा मोर्चा, बीएसेफ सेना, तस्सिक्षन स्कूलों के स्वयम सेवकों की टीम, एन एसेस और एन सीसी के केंडेट्स, कॉलेज छात्र धार्मिक, सांस्क्रतिक और गैर सरकारी संगठन के लोग तैनात रहेंगे जो व्यवस्था संभालने के साथ व्यवस्थित तरीके से पौधा रोपन में मदद करेंगे, बतादे के रेवदी रेंज पर 50,000 लोगों के लिए स्वादिष्ट ताजे भोजन और पेजल की व्यवस्था की जाएगी, यहां लगातार 48 खंटे तक ताजा भोजन तयार किय जाएगा, रक्षारोपन अभियान में लगे लोगों के उस सहव वर्धन के लिए गीत संभीत की व्यवस्था की गई है, जहां देश भक्ती के गीतों से माहौल गुंजय मान रहेगा